Microsoft Excel के आज के क्लासेस में हम हमें सीखना है। इससे पहले वाले क्लासेस में हमने salary sheet, grade wise salary sheet सीखा, लेकिन आज का जो टॉपिक है हम लोग का वो है advance salary sheet. Advance salary sheet में कुछ हम लोग को बहुत सारा एडवांस टॉपिक देखने को मिलेगा। उसका एक डेमो फाइल हमने रेडी कर रखा है यहाँ पे, जहाँ पे हमें ये दिख रहा है कि एम्प्लॉय का डिटेल्स है और एम्प्लॉय डिटेल्स में हम लोग का employee ID, employee name, department और ग्रेड है। बेसिक सैलरी अर्निंग्स में जो है हम लोग का बेसिक सैलरी है, बट बट इस बार जो हम लोग का सैलरी शीट है इसमें विथ अटेंडेंस है। इससे पहले वाले सैलरी शीट में हम लोग का अटेंडेंस अटेंडेंस जो था वो इंक्लूडेड नहीं था, पर यहाँ पे हम लोग का अटेंडेंस इंक्लूड किया गया है कि अगर सपोज़ किसी बंदे का सैलरी थर्टी डेज़ का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड बनता है तो ट्वेंटी फाइव डेज़ अगर वो जॉब में आता है तो उसका सैलरी क्या बनेगा, तो उसके लिए यहाँ पे कैलकुलेशन निकाला गया है। Plus D H R A normally जो पहले निकालते थे उसी तरह से निकाला गया है। और इसमें एक नया चीज़ एक ऐड किया गया है, ओ टी। ओ टी क्या होता है, जब कंपनी का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, कंपनी का वर्किंग का प्रोडक्शन का कुछ ज़्यादा प्रेशर जब होता है तो उसके बिहाफ में वो एम्प्लॉय को ओवर टाइम करवाता है और उस ओवर टाइम के बिहाफ में उसको एक्स्ट्रा अमाउंट, एक्स्ट्रा सैलरी जो है वो पे करता है। तो वो जो ओटी होता है उसके बिहाफ में उसको सैलरी कितना एक्स्ट्रा मिलेगा वो भी यहाँ पे निकाला हुआ है। और ग्रॉस सैलरी क्या बनता है, प्लस इसके अलावा जो डिडक्शन में आता है वो टैक्स, पीएफ और ईएसआई, और फाइनली उसको नेट पेमेंट कितना मिलेगा। तो ये है हमारा एक डेमो फाइल जो हमने रेडी कर रखा है पहले से। तो इसको किस तरह से हम लोग पूरा रेडी करेंगे, तो अब हम लोग इस टॉपिक में, आज का जो हम लोग का टॉपिक है Microsoft Excel में वो है एडवांस सैलरी शीट। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे Microsoft Excel को स्टार्ट कर लेते हैं। Microsoft Excel को स्टार्ट करने के बाद एक न्यू पेज इंसर्ट कर लेते हैं और हम लोग का जो हेडिंग है फर्स्ट हम लोग यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी। अच्छा, एम्प्लॉय आईडी क्या होता है, एम्प्लॉय नेम्स तो हम लोग दे सकते हैं, पर एम्प्लॉय आईडी इसमें न्यू ऐड क्यों किया गया है, एम्प्लॉय आईडी इसलिए ऐड कर दिया हम लोगों ने। सपोज सेम नेम का अमन नाम का दो एम्प्लॉय है, तो हमें कैसे पता चलेगा किस एम्प्लॉय का सैलरी कितना बन रहा है, तो एम्प्लॉय आईडी से हम लोग ये पता कर सकते हैं कि ये किसका एम्प्लॉय आईडी है। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट एम्प्लॉय आईडी देंगे, उसके बाद यहाँ पे होगा एम्प्लॉय नेम, उसके बाद उसका जो डिपार्टमेंट होता है वो होगा, उसके बाद यहाँ पे ग्रेड, then basic, बेसिक सैलरी, ठीक है। उसके बाद एक नया चीज़ हम लोग इसमें ऐड कर दिए, वो है अटेंडेंस, ठीक है। अटेंडेंस शॉर्ट में ए डबल टी लिख कर यहाँ पे शॉर्ट करके छोड़ देते हैं। उसके बाद फाइनली सैलरी इन हैंड, उसका सैलरी कितने उसके हैंड में आ रहा है वो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या ऐड होगा, उसके बाद यहाँ ऐड हो गया डी ए एच आर ए जो नॉर्मली होता था। उसके बाद टोटल, टोटल से पहले हम लोग यहाँ पे एक चीज़ और ऐड कर दिया, ओ टी, ओ टी आवर्स, ठीक है, ओ टी आवर्स। उसके बाद ओ टी सैलरी, ठीक है, ओ टी का जो सैलरी बनता है या ओ टी का अमाउंट बोल सकते हैं। फाइनली यहाँ पे ग्रॉस सैलरी दे देते हैं। उसके बाद अब डिडक्शन में आ गए। डिडक्शन में क्या क्या आता है, डिडक्शन में जो आपका इनकम है यानी एम्प्लॉय का जो इनकम है उसको एक टैक्स, उसको डिडक्शन किया जाएगा। उसके अलावा पीएफ जो प्रोविडेंट फंड जिसे बोलते हैं, और फाइनली यहाँ पे ईएसआई जो मेडिकल अलाउंस होता है, और सबसे लास्ट में हम लोग का हो गया नेट सैलरी, ठीक है। ये हमने हेडिंग सेट कर लिया, यहाँ से सिलेक्शन करके इसको फॉर्मेट में जाके ऑटो फिट कर लेते हैं, ऑटो फिट कॉलम कर दिया। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कुछ भी सेट करने से पहले हम लोग यहाँ पे पहले एम्प्लॉय आईडी सेट कर लेते हैं। एम्प्लॉय आईडी सपोज U N zero zero one, ये एम्प्लॉय का हम लोग का आईडी है, U N zero zero one, U N zero zero two, ये एम्प्लॉय आईडी हमने सेट कर लिया। इस तरह से ड्रैग कर लेंगे। ड्रैग करने के बाद यहाँ पे अलग-अलग एम्प्लॉय का नेम देंगे, एक्स वाई जेड कोई भी नेम दे देते हैं। यहाँ पे सभी एम्प्लॉय का जो डिपार्टमेंट होगा वो सेट कर देते हैं, computer, accounts, finance, store, marketing, computer accounts, finance, store, computer. Suppose इस तरह से हमने सबका डिपार्टमेंट भी सेट कर लिया। नेक्स्ट हम लोग को जो करना है वो क्या करना है, उसमें हम लोग को ग्रेड मालूम करना है। तो ग्रेड का जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला हम लोग सेट कर लेंगे, equals to if bracket open. Suppose ये जो एम्प्लॉय है, नायाब नाम के जो एम्प्लॉय है वो कंप्यूटर डिपार्टमेंट में है, तो अगर सपोज कोई भी एम्प्लॉय हो, वो सपोज अगर कंप्यूटर डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है या उस कंप्यूटर डिपार्टमेंट में जॉब करता है, तो उसका ग्रेड क्या हो जाएगा, उसका ग्रेड हो जाएगा ए। अब यहाँ पे काइंड योर इन्फॉर्मेशन, एक चीज़ अच्छे से आप समझ लो कि ज़रूरी नहीं है कि आप कंप्यूटर को ही ए देना है आपको, आप फाइनेंस को भी ए दे सकते हो, अकाउंट्स को भी ए दे सकते हैं। बट यहाँ पे एक एग्जांपल हम लोग सेट कर लिया कि सपोज़ अगर वो बंदा, वो एम्प्लॉय कंप्यूटर डिपार्टमेंट में जॉब करता है तो उसको हम लोग ए ग्रेड में रखेंगे, कॉमा अगेन उसी फॉर्मूला को फिर से हम लोग रिपीट कर रहे हैं। अभी सपोज़ ये बंदा सपोज़ अकाउंट्स डिपार्टमेंट में है तो उसका ग्रेड क्या हो जाएगा, उसका ग्रेड बी हो जाएगा। असेंडिंग ऑर्डर में इस तरह से हम लोग सेट कर सकते हैं। अगर सपोज़ ये बंदा या एम्प्लॉय फिनेंस डिपार्टमेंट में जॉब करता है तो उसका ग्रेड सी हो जाएगा। सपोज़ ये एम्प्लॉय मार्केटिंग डिपार्टमेंट में है तो उसका ग्रेड डी हो जाएगा। और अदरवाइज इन चारों के अलावा कुछ अलग डिपार्टमेंट में होगा तो उसको ई ग्रेड में रख देते हैं। और जितना बार भी ब्रैकेट ओपन हुआ है उतनी बार यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे फोर टाइम ब्रैकेट ओपन हुआ है, यहाँ पे फोर टाइम हमने ब्रैकेट क्लोज कर दिया, देन एंटर कर दिया। अभी यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे जाके हम लोग डबल क्लिक करेंगे तो ऑटो सबका ले लेगा। हम लोगों ने कंप्यूटर को ए दिया था, फाइनेंस अकाउंट्स को बी, फाइनेंस को सी और मार्केटिंग को डी। अदर में आपका स्टोर आ गया, यहाँ पे दोनों स्टोर जो है ई ग्रेड में। अगर इसके अलावा कुछ और भी देंगे तो भी वो ई में ही पकड़ेगा उसको। अब हम लोग को बेसिक निकालना है, तो बेसिक निकालने के लिए क्या करना होगा, सपोज किसी का ग्रेड ए है, किसी एम्प्लॉय का ग्रेड ए है तो उसकी सैलरी हो जाएगी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, कॉमा एक पार्ट कंप्लीट, फिर से अगेन रिपीट करेंगे इफ़ अगर सपोज ये जो एम्प्लॉय है इसका ग्रेड बी है तो उसकी सैलरी हो जाएगी ट्वेंटी थाउजेंड। इसी चीज़ को again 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 and again repeat करते जाएंगे। फाइनली अदरवाइज टेन थाउजेंड, मतलब ए बी सी डी के अलावा अगर कुछ अलग डिपार्टमेंट होगा, डेट ग्रेड होगा, डेट मीन्स ई ग्रेड या एफ ग्रेड कोई भी ग्रेड होगा तो उसको टेन थाउजेंड मिलेगा। एक दो तीन चार, चार बार ब्रैकेट ओपन हुआ, चार बार ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब आ जाते हैं अटेंडेंस। अटेंडेंस में क्या होता है, नंबर ऑफ डेज सेट करना पड़ता है। वो बंदा कितना डेज वर्क किया, सपोज किसी बंदे ने ट्वेंटी फाइव डेज किया, किसी ने ट्वेंटी फोर किया, किसी ने ट्वेंटी सिक्स किया, किसी ने, अ, फिफ्टीन किया, किसी ने एटीन किया, किसी ने ट्वेंटी थ्री किया। ये अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो।
उसके बाद इसके साथ और एक चीज़ हम लोग ऐड ऑन कर देंगे। सपोज़ ये क्या है, डेज है कि मंथ है कि क्या है, वो तो क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो हम लोग इसको क्लियर करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या सेट करेंगे, इसको फर्स्ट यहाँ से सिलेक्शन करेंगे, फर्स्ट यहाँ से इसको सिलेक्शन करेंगे और कीबोर्ड से प्रेस करेंगे control plus one, control plus one press करेंगे। कंट्रोल प्लस वन जैसे ही प्रेस करते हैं तो फॉर्मेट सेल का एक ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे हम लोग जाएंगे कस्टम में। कस्टम में जाने के बाद यहाँ पे टाइप में हम लोग इसको सिलेक्शन करके डिलीट कर देंगे और यहाँ पे शिफ्ट को होल्ड करेंगे और हैश टैग प्रेस करेंगे, space then next double quotes लगा के यहाँ पे दे देंगे डेज, ठीक है, देन एंटर प्रेस कर देंगे। इससे क्या हम लोग को एडवांटेज होगा, इसके साथ डेज आ जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग को ये क्लियर हो जाएगा कि ये जो यहाँ पे हम लोगों ने नंबर मेंशन किया है वो डेज है, ठीक है। अब salary in hand, salary basic salary जो है वो कंपनी ने ये अलाउ किया है, ठीक है, अलग-अलग ग्रेड के हिसाब से ये अलाउ किया है, बट ये बंदा इतनी जितने दिन वो वर्क कर रहा है उसके हिसाब से उसको सैलरी अलाउ किया जाएगा। तो उसके लिए फर्स्ट हम लोग को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम लोग को फर्स्ट हम लोग को पर डे का निकालना पड़ेगा। पर डे का सैलरी क्या होता है, सपोज थर्टी डेज का हम लोग का वर्क होता है तो हम लोग जो पूरी सैलरी है उसको डिवाइड कर देंगे थर्टी डेज से, then multiply this one. Per day का पहले मालूम कर लिया, पर डे का सैलरी क्या होगा, ये तो ओवरऑल जो सैलरी दे रही है कंपनी ये थर्टी डेज की सैलरी दे रही है, तो हम लोगों को पर डे निकालना है तो डिवाइडेड बाई थर्टी कर देंगे, देन मल्टीप्लाई अटेंडेंस, कितना दिन वो अटेंडेंस दे रहा है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। एंटर करने पे यहाँ पे हम लोग का जो सैलरी इन हैंड एम्प्लॉय को मिल रहा है वो यहाँ पे निकल के आ जाएगा। बट इसको राउंड फिगर करने के लिए हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, डिग्रीज डेसिमल को हटा, यानी राउंड फिगर में इसको यहाँ से कन्वर्ट कर देंगे और इसको फिर यहाँ से ड्रैग कर देंगे। ये सबका सैलरी मालूम हो गया। अब हम लोगों को निकालना क्या है, हम लोग को निकालना है यहाँ पे डीए। तो डीए में हम लोग कंडीशन लगा देते हैं, इफ ब्रैकेट सपोज सैलरी जो है वो लेस देन इक्वल्स टू फिफ्टीन थाउजेंड, अगर पंद्रह हज़ार से कम या उसके बराबर है तो वो बंदे को सैलरी का इंटू फाइव परसेंट दिया जाएगा, अदरवाइज सैलरी का इंटू सिक्स परसेंट। ठीक है, मतलब अगर किसी भी एम्प्लॉय का सैलरी जो है, सैलरी इन हैंड जो है वो फिफ्टीन थाउजेंड से कम या उसके बराबर है तो उसको डीए क्या दिया जाएगा, डीए फाइव परसेंट दिया जाएगा। और अदरवाइज उससे भी ज़्यादा अगर सैलरी मिलता है, जैसे फिफ्टीन थाउजेंड वन रुपीज़ भी अगर होगा तो उसको सिक्स परसेंट। ये डीए होता क्या है, डीए मीन्स होता है डीएनएस अलाउंस। डीएनएस अलाउंस मतलब ये डिपेंड करता है महंगाई के ऊपर, जैसे महंगाई जिस तरह से बढ़ता है तो उस तरह से डीए को इंक्रीज किया जाता है। ठीक है, तो ये डिपेंड करता है महंगाई के ऊपर। लेकर इसको एंटर कर देंगे, ये एवरीवन, सबका निकल गया। अब H R A, H R A means होता है हाउस रेंट अलाउंस, मतलब जो एम्प्लॉय कंपनी में जॉब करने आ रहे हैं, सपोज वो अलग-अलग प्लेसेस से आ रहे हैं, अगर हमारी कंपनी कोलकाता में है और बंदा बिहार से आ रहा है या यूपी से आ रहा है या दिल्ली से आ रहा है, तो वो रोज़ तो घर नहीं जाएगा ना, उसको तो रहने के लिए एक जगह चाहिए। तो रहने के लिए कंपनी क्या करती थी, पहले कंपनी क्वार्टर प्रोवाइड करती थी, रहने के लिए एक रूम प्रोवाइड करती थी, बट कंपनी आज के डेट में क्या करती है, उसके बिहाफ में एक अमाउंट दे देती है, उसके बिलोंग आप जहाँ पे भी रहना है वो अमाउंट लेके आप रह सकते हो। तो उसके लिए क्या करना होगा, equals to if bracket open basic salary less than equals to fifteen thousand then basic salary का into ten percent, otherwise basic salary का इंटू ट्वेल्व परसेंट। मीन्स क्या हो गया, फिफ्टीन थाउजेंड से कम या उसके बराबर किसी बंदे की सैलरी होगी तो उसे टेन परसेंट और अदरवाइज ट्वेल्व परसेंट, मतलब उससे ज़्यादा होने पे ट्वेल्व परसेंट मिलेगा। ये भी आ गया निकल के। अब ओटी आवर, ओटी आवर मतलब ये जो सारे एम्प्लॉय हैं किसने कितना कितना एक्स्ट्रा ओटी किया है, मतलब एक्स्ट्रा ओवर टाइम किया है। सपोज किसी ने पच्चीस घंटे किया है, सपोज किसी ने पैंतीस घंटे किया है, किसी ने पच्चीस किया है, किसी ने चौबीस किया है, किसी ने तीस किया है, किसी ने सत्ताईस किया है, किसी ने उनतीस किया है, किसी ने छब्बीस किया है। ये अलग-अलग हम लोग सेट कर देते हैं। अब ये इसको भी आवर्स में कन्वर्ट करना है तो इसको फर्स्ट सिलेक्शन करेंगे, उसी तरह से कंट्रोल प्लस वन कीबोर्ड से प्रेस करेंगे। कंट्रोल वन प्लस प्रेस करने के बाद यहाँ से कस्टम में आ जाएंगे। कस्टम में आने के बाद यहाँ पे हम लोग हैश टैग देंगे और स्पेस देकर डबल कोट्स लगाएंगे, एच आर एस आवर्स लगा शॉर्ट में दे दिया, देन यहाँ से ओके कर देंगे, आवर्स आ गया। अब ओटी का जो सैलरी है वो किस तरह से मालूम करेंगे। ओटी क्या होता है, ओटी मैंने इससे पहले भी डेमो में क्लियर कर दिया कि ओटी मतलब ओवर टाइम। जैसे एट आवर्स का डेली जॉब है आपका, प्रोडक्शन की वजह से आपको जो ओटी करना पड़ रहा है, तो कंपनी क्या करती है वहाँ पे आपको ऑफर करती है कि अगर आप दो घंटे या तीन घंटे जो भी आप एक्स्ट्रा ओटी करते हो पर डे का, तो उस ओटी के बिहाफ में आपको डबल अमाउंट दिया जाएगा। ठीक है, जैसे सपोज अगर पर, पर आवर का आपका अगर वन हंड्रेड मिलता है तो ओटी में टू हंड्रेड मिलता है। तो उसके लिए हम लोग फर्स्ट क्या करेंगे, उसके लिए फर्स्ट हम लोग यहाँ पे इक्वल्स टू लगाएंगे और इक्वल्स टू लगाने के बाद जो हमारी सैलरी है उसको डिवाइडेड बाई थर्टी करेंगे। पहले डेज में कन्वर्ट करेंगे, फिर डिवाइडेड बाई एट करेंगे, फिर उसको आवर्स में कन्वर्ट करेंगे, देन मल्टीप्लाई दिस वन।
मतलब हम लोग उसको आवर्स में ले आएंगे। पहले फर्स्ट हम लोग का ये तो ओवरऑल थर्टी डेज का है, तो थर्टी डेज से डिवाइड करेंगे तो डेज निकल गया। फिर उसके बाद पर डे जो है कितना आवर्स उसको जॉब करना है, एट आवर्स जॉब करना है, तो यहाँ पे डिवाइडेड बाई एट कर दिया, तो एट आवर्स में जो सैलरी बनता है वो निकल के आ जाएगा। और मल्टीप्लाई this one, मतलब इतना घंटे उसने किया है एक्स्ट्रा। जैसे ही आप यहाँ से एंटर करोगे तो यहाँ पे आपका ये निकल के चला आएगा ओटी का। मतलब ये तो उसका सैलरी बनता है, ये उसको सैलरी, ये वाला सैलरी उसको मिलेगा, ठीक है, जो उसने नंबर ऑफ डेज जो वर्क किया है, अटेंडेंस दिया है वो मिलेगा, बट एक्स्ट्रा जो उसने ओटी किया है उसके लिए ये फॉर्मूला हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ हम लोग क्लियर कर दें, ये तो हुआ सेम सैलरी, सेम आवर्स का सैलरी, लेकिन कंपनी अगर हम लोग को ये ऑफर कर रही है कि नॉर्मली आप पर आवर्स अगर आपको हंड्रेड मिल रहा है तो ओटी में आपको टू हंड्रेड मिलेगा, मीन्स डबल मिलेगा। तो डबल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जस्ट यहाँ पे इक्वल्स टू के बाद ब्रैकेट ओपन लगाएंगे और यहाँ पे फिर ब्रैकेट क्लोज लगाएंगे और इनटू टू कर देंगे। मतलब जो भी नॉर्मल होगा उससे ये डबल मिलेगा, तो डिवाइडेड बाई मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व कर दिया, देन एंटर करेंगे, ये हम लोग का निकल के आ गया। अब यहाँ पे अलग-अलग कंपनी की अलग-अलग पॉलिसी होती है, कुछ-कुछ कंपनी जो है ऐसा नहीं करती, वो नॉर्मली जो होता है वही देती है, तो आप नॉर्मल निकाल सकते हो। अब इसको भी राउंड फिगर में कन्वर्ट कर दो यहाँ से, ये भी राउंड फिगर में आ गया। अब उसके बाद ग्रॉस सैलरी निकालना है, तो ग्रॉस सैलरी के लिए इक्वल्स टू जो आपका सैलरी इन हैंड है उसको प्लस करना है डीए, फिर प्लस करना है एचआरए, फिर प्लस करना है ओटी अमाउंट, ये सबको प्लस करके एंटर कर देंगे और करने के बाद इसको भी ट्रैक कर देंगे। इसको थोड़ा एडवांस करना है तो यहाँ पे इसको कॉमा में कन्वर्ट कर दो, ठीक है, इसको भी थोड़ा बोल्ड कर लो यहाँ से। नेक्स्ट हम लोग का है टैक्स। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप टैक्स को कंडीशन से भी निकाल सकते हो, नॉर्मल भी निकाल सकते हो। अगर कंपनी की पॉलिसी है कि जित-, जो भी कंप-, अ, जिस भी डिपार्टमेंट में जो भी बंदा है उसकी सैलरी के हिसाब से उसका टू परसेंट ही हम लोग को टैक्स लेना है, तो आप यहाँ से डायरेक्टली इक्वल्स टू देकर जो ग्रॉस सैलरी है उससे इंटू टू परसेंट अपना निकाल लो, एंटर करो, आपको टू परसेंट यहाँ पे निकल के आ जाएगा। अगर कंपनी बोलती है नहीं, कंडीशन लगाती है कि नहीं ट्वेंटी थाउजेंड से जो कम सैलरी जिसको मिलता है उसका टैक्स कम होगा, जिसको ज़्यादा मिलता है उसका टैक्स ज़्यादा होगा, तो फिर आप वही कंडीशन लगा सकते हैं, equals to if bracket gross salary less than equals to twenty thousand comma gross salary का into two percent, otherwise gross salary का इंटू थ्री परसेंट।
ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर कर देंगे। ये हो गया कंडीशन के बिहाफ, ठीक है। उसी तरह पीएफ में भी सेम सेम प्रोसेस है। अगर कंडीशन लगाना है तो आप कंडीशन लगा दो, लेकिन इसको सिंपल तरीके से हम लोग निकाल देते हैं। इससे इंटू सपोज इसको दे दिया थ्री परसेंट। पीएफ मीन्स होता है प्रोविडेंट फंड। ये अमाउंट जो होता है ये डिडक्ट होने के बाद आफ्टर रिटायरमेंट आपको ये पीएफ का अमाउंट मिल जाता है। ये बट ये अमाउंट जो है ये डिडक्ट हो जाता है, ये गवर्नमेंट के पास चला जाता है। और ईएसआई जो मेडिकल के हिसाब से सपोज आपको एक पॉलिसी दिया जा रहा है कि अगर आप आपका या फिर आपके फैमिली मेम्बर में किसी का कोई प्रॉब्लम होता है, मेडिकल इशू होता है, तो ईएसआई का जो अमाउंट काटा जाता है ना उसके बिहाफ में उसका ट्रीटमेंट करवाया जाता है। तो सपोज़ ये हम लोग ग्रॉस सैलरी से इंटू सपोज ये फाइव परसेंट हम लोग ले लिए, ठीक है। इसको भी ड्रैग कर देंगे। और नेट सैलरी क्या करना है, नेट सैलरी में ग्रॉस सैलरी को माइनस करना है, ब्रैकेट ओपन देकर tax plus PF plus ESI, means ये तीनों को प्लस करके ग्रॉस सैलरी से हम लोग माइनस कर देंगे, तो हम लोग का ये नेट सैलरी निकल के आ जाएगा, ठीक है। ये हम लोग का पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसको थोड़ा मॉडिफाई कर लेंगे, थोड़ा स्टैंडर्ड मोड में मॉडिफाई कर लेते हैं। फर्स्ट क्या करेंगे, यहाँ से तीन लाइन सिलेक्शन करते हैं, यहाँ से इंसर्ट में जाएँगे, इंसर्ट में जाकर इसको एंटायर रो कर देते हैं। एंटायर रो करने के बाद यहाँ से जो हम लोग का एम्प्लॉय का डिटेल्स है, एम्प्लॉय का डिटेल्स यहाँ से स्टार्ट है, यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन करेंगे, merge wrap centre centre, size increase कर देंगे और यहाँ से फिर यहाँ तक सिलेक्शन करेंगे, फिर इसको मर्ज रैप सेंटर सेंटर, इसका भी साइज इंक्रीज कर लेंगे, बोल्ड कर देंगे। उसके बाद फिर यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन करेंगे, इसको भी मर्ज रैप सेंटर सेंटर करके इसका भी साइज इंक्रीज कर लेंगे, बोल्ड कर देंगे और लास्ट फाइनली इसको सिलेक्शन करके merge wrap centre centre size को इंक्रीज कर लेंगे, देन बोल्ड कर देंगे। ओवरऑल अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक ओवरऑल सिलेक्शन करते हैं। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से ऑल बॉर्डर्स लगा देंगे। ऑल बॉर्डर्स लगाने के बाद अब यहाँ पे सबसे पहले टाइप करेंगे एम्प्लॉय, एम्प्लॉय, एम्प्लॉयज़ डिटेल्स। उसके बाद यहाँ पे अर्निंग, यहाँ पे डिडक्शन और यहाँ पे नेट पे, ठीक है। अभी इसको थोड़ा अलग-अलग यहाँ पे कलर सेट कर देते हैं। इसको येलो कर दिया, इसको यहाँ से ग्रीन कर दिया, इसको यहाँ से रेड कर दिया और इसको यहाँ से अभी इसको यहाँ से सिलेक्शन करके उसके बाद क्या करेंगे, फिर ये वाला को सिलेक्शन करेंगे। सिलेक्शन करके इसको भी थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं, यहाँ से डार्क कलर लेके यहाँ से फॉन्ट कलर वाइट कर देते हैं, यहाँ से इसको थोड़ा बोल्ड कर देते हैं। ये भी हो गया। अभी यहाँ पे इसको सिलेक्शन करते हैं। इसको सिलेक्शन करने के बाद इसको जो है यहाँ से इसको फिर यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन करेंगे, इसको फिर यहाँ से, ये जस्ट मॉडिफाई हम लोग करें, थोड़ा स्टैंडर्ड मोड में आएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। और सबसे टॉप वाले को सिलेक्शन करेंगे, पूरा ओवरऑल सिलेक्शन करके मर्ज रैप और यहाँ से बोल्ड कर दे कर देते हैं, साइज़ को इंक्रीज कर देते हैं। यहाँ पे हम लोग हेडिंग लगा देते हैं एडवांस सैलरी शीट, ठीक है। इसको भी यहाँ से एक बॉर्डर लगा देते हैं, यहाँ से यहाँ पे सपोज यहाँ पे जाके और बॉक्स लगा दिया, यहाँ से जाके इसको एक कलर यहाँ से सिलेक्शन कर देते हैं। ये हम लोग का सैलरी शीट रेडी हो गया। तो ये था हम लोग का आज का टॉपिक एडवांस सैलरी शीट, जहाँ पे हम लोग को दो तीन नया चीज़ देखने को मिला। अटेंडेंस किस तरह से अटेंडेंस वाइज सैलरी शीट कैसे निकालेंगे और ओटी उसका कैसे निकालेंगे, ओटी का सैलरी कैसे निकालेंगे। That's all, have a nice day.